भार्तियी जन्ता पाठी के साथ बढ़ती हुई नस्दीकियों को लेकर राजस्तान के पूर्व उप्मुख्य मंत्री सचिन पाइलट लगतार सुर्खियों में बने हुए हैं वीतेकल नेशनल हिराल्ट केस में राहुल गांधी एडी के सामने पेश हुए पेशी को लेकर कॉंग्रेस देशभर के एडी मुख्यालियों पर प्रदर्शन करती हुई नजर आई कॉंग्रेस के नेता सड़कों पर प्रदर्शन करते दिखें अब इंसत के बीच में सचिन पााइलट का बड़ा बयान सामनी आया है सचिन पााइलट ने भारतिये जन्ता पार्टी में शामिल ओने की अजकलों के बीच अपना रुक साफ कर दिया और प्रद्धान मंत्री नरेंद्र मोधी को ताना शाह बता दिया सचिन पाइलट ने ट्वीटर हैंडल पर लिखा केंद्र सरकार विपक्ष की आवास को दबाने के लिए समवेधानिक संस्थाओं का दुरूप्योग करके लोकतंत्र का उपहास उड़ा रही है कॉंग्रिस पाठी इस ताना शाही सरकार के हर हद कंडे के समक्ष निदर और अडिक खड़े हैं हम ना डरेंगे ना जुकेंगे सत्या के लिए लड़ेंगे हमने गांधी वादी और शांती पूर्ण तरीके से एक मार्च निकालने की कोशिश की लेकिन दिल्ली में अनुमती नहीं मिली जिस प्रकार से ये लोग एजिंसियों का दुरूप्योग कर रहे हैं वो सब जग जाहिर हो चुका है केंद्र सरकार विपक्ष की आवास को दबाने के लिए संवेधानिक संस्थाओं का दुरूप्योग करके लोगतंत्र का उपहास उड़ा रही है आपको बता दे सोनिया गांधी को इसी मामले में E.D. ने 23 जून को पूछताच के लिए समझारी किया है E.D. के सामने राहूल गांधी बीते कल पेश हो गए है अब इन सब के बीच में सचिन ने जस तरह से कॉंग्रेस का साथ दिया है सोनिया गांधी राहूल गांधी के समर्थन में आवाज बने है उससे साथ मालूम पढ़ता है चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन सचिन की राज नीती भाजपा के खिलाफ है और भाजपा के खिलाफ ही रहेगी नेक्स्ट नाइन न्यूजरूम की रिपॉर्ट